हलो दोस्तो आज किस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा हेरफॉल यानी बाल जहनने के दस कारण और उसके उपचार के बारे में दोस्तो जिसे भी देखिये वही अपने जहरते बालों से परिसान है अगर इसकी सही वज़य पता चल जाए तो इस समस्या से छुटकारा भी पाया जा सकता है दोस्तो बाल जहने की जो पहली बजा है वो है जैनेटिक्स यानि परिवार में किसी बड़े को बाल जहने की समस्या होना अगर एक साल तक पीरियर्ट्स ना आने पर हार्मोन का लेवल गरबर होने लगता है ऐसे में बालों पर भी बुरा असर पढ़ता है अगर आपकी बॉडी में प्रोटीन, विटामिन्स और मिनेल्स की कमी है तो हेरफल होना लाजमी है नमबर चार तनाव मांसिक या सारीरिक तनाव बालों को कमजूर कर सकता है नमबर पांच खराब खानपन अगर आप जंक फूर्ड अधिक तली हुई चीजें या सराब का सेवन करते हैं जो बालों के जहनने की बड़ी वज़ा बनती है नमबर चे दवाओं के साइड एफेक्ट्स बिलड प्रेसर, हिर्दरो, कैंसर की दवाएं भी बाल जहनने का कारण बन सकती है नमबर साथ, सर की तूचा की समस्या, रूसी, फंगल इंफेक्शन ये सेबरिक डर्मिटाइटिस की अगर आपको समस्या है इस कंडिशन में भी हेरफॉल अधिक होता है नमबर आठ, रासाइनिक उत्पादों का अधिक उप्यूग, अगर आप सैंपू, कल्लिंग एजेंट और इस्टेलिंग प्रूडेक्स का अधिक उप्यूग करते हैं, इससे भी हेरफॉल होने के चांसे बहुत अधिक होते हैं नमबर नो, बालों की गलत देखवाल, बालों में बार बार कंगी करना, गीले बालों में कंगी करना, या बालों को कसकर बाढ़ने से भी हेरफॉल के समस्या होती है नमबर दस, बीमारियां, अगर आपको एनिमिया की प्रोबलम है, डाइबिटीज है, या इम्यून सिस्टम से जुड़ी कोई भी बीमारी है, तब भी आपको हेरफॉल की समस्या हो सकती है बात करें हेरफॉल यानि बाल जहनने के उपचार के बारे में तो आपको सौस्ट आहल लेना है, जैसे विटामिन E, विटामिन D, बायोटीन और प्रोटीन युक्त भोजलने, तनाव कम करने के लिए रोज एक्सरसाइज करें, नारेल की तेल की मालिस करें, या एलवरा जे को बढ़ावा देता है, और केमिकल फ्री सेम्पू और प्राकर्तिक उत्पादों को उप्योग करें, इन सभी उप्योगों के साथ नियमित देखबाल और सही खानपान से बालों की जहनने की समस्या से निजात पाई जा सकती है, दोस्तों इस वीडियों पर सतना ही मिलते है नेक्स्ट वीडियो में, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, तो वीडियो को लाइक से और चैनल को सस्क्राइब कर लें, और अगर आपको एरफॉल के बारे में कोई जानकारी चाहिए, तो आप हमसे इस्टाग्राम पर आकर बात कर सकते हैं, इस्टाग्राम का लिंक में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा,